Hello everyone, my name is Avantika Singh. I welcome you all to my channel Avantika's Curiosity Club. आज हम बात करेंगे India's Location को। इस चैप्टर को हम डील करेंगे बहुत ही शॉर्ट में क्योंकि ऑलरेडी हमने डिटेल में डील कर लिया है। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो ये चैप्टर पाँच मिनट में रिवाइज़ करना चाहते हैं। Main land of India north में स्टार्ट है जम्मू एंड कश्मीर से और साउथ में ये एंड होता है कन्याकुमारी। तमिलनाडु का एक गांव है कन्याकुमारी, वहाँ एंड होता है। तो साउथ में हमने क्या देखा, कन्याकुमारी, और नॉर्थ में जम्मू कश्मीर, ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश और वेस्ट में गुजरात। और ईस्ट से वेस्ट तक की डिस्टेंस क्या है, तो ईस्ट से वेस्ट तक की डिस्टेंस है 2933 किलोमीटर्स। और नॉर्थ से साउथ की डिस्टेंस क्या है, तो 3214। ठीक है, उल्टा क्रम जा रहा है, 3 2 1 एंड then starting में 4 होना चाहिए था लेकिन 4 एंड में है, 4 kilometre. Okay, 3214 kilometre. Then 1 nautical mile, 1 nautical mile equal होता है कितने, 1.8 किलोमीटर्स के। अब नॉटिकल माइल्स की बात कहाँ से आती है, तो जैसा कि आपकी बुक में मेंशन है कि हमारा जो इंडिया है उसका एरिया हम देखते हैं कि ये जो इंडिया का मेन लैंड है उसको तो हम एरिया कंसिडर करते ही हैं, बट उसके अलावा मेन लैंड से जो वाटर बॉडी का हिस्सा है तो वो भी हमारे एरिया के अंडर ही आता है। यानी कि ये मेन लैंड तो हमारा एरिया ही है, उसके अलावा ये जो कोस्ट है उस कोस्ट से लेकर के 12 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है ये एरिया भी इंडिया का ही है। ठीक है, तो कहाँ तक इंडिया के कोस्ट से वाटर बॉडी में कितना दूर हमारा एरिया एक्सटेंडेड है, तो 12 नॉटिकल माइल्स। ओके, और 1 नॉटिकल माइल की वैल्यू होती है 1.8 किलोमीटर्स। Then next ये दिया हुआ है कि जो इंडिया है वो ऑलमोस्ट 30 डिग्री पे डिवाइडेड है। 30 डिग्री यानी कहने का मतलब है कि नॉर्थ से साउथ 30 डिग्री है ऑलमोस्ट, और ईस्ट और वेस्ट से जो डिस्टेंस है वो भी 30 डिग्री है। ठीक है, ईस्ट से वेस्ट तक की जो डिस्टेंस है वो भी 30 डिग्री है और नॉर्थ से साउथ की भी वैल्यू 30 डिग्री ही, इनका भी डिफरेंस है। बट ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस जब 30 डिग्री है तो ये नॉर्थ से साउथ तक की डिस्टेंस जो है वो 3214 और ईस्ट से वेस्ट तक की डिस्टेंस जो है वो 2933 कैसे होती है, यानी कि ये कम कैसे हो जाती है ये डिस्टेंस इसके कंपैरिजन में। ये इसलिए होता है क्योंकि आपके बुक में एक क्वेश्चन पूछा है, find out the distance between two latitudes. दो लैटिट्यूड्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो हमेशा 1111 किलोमीटर्स होता है। और यही हम देखते हैं कि जो लॉन्गिट्यूड्स हैं वो उसके बीच का डिस्टेंस घटता जाता है जब हम पोल्स की ओर जाते हैं। इसीलिए हम क्या देखते हैं कि ये जो डिस्टेंस है वो क-, कम होता है in comparison to north to south. Okay, आपको इतना याद नहीं करना है, आपको बस इतना याद करना है कि दोनों ही थर्टी डिग्री हैं, ईस्ट टू वेस्ट और नॉर्थ टू साउथ, बट जो नॉर्थ टू साउथ की डिस्टेंस है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और एक क्वेश्चन पूछा है आपके बुक में कि find out the distance between two latitudes, तो that is one hundred eleven kilometres. Okay, और इंडिया में जो आपका आता है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम हमारा जो है वो 82 डिग्री से स्टार्ट होता है, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट। ओके, तो 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट यानी 80 एंड 84 के बीच से ये जाती है लेखा, यानी कि हम लंदन से साढ़े पाँच घंटा आगे टाइम पे चलते हैं। अब ये जो लाइन है इसको बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पूरे इंडिया को एक टाइम ही दिखाता है। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे का अंतर है। अब यहाँ पे अगर क्या होगा, यहाँ पे अगर सुबह जल्दी बज जाते हैं, यहाँ का टाइम जो है वो आगे चलता है क्योंकि सूरज यहाँ जल्दी निकलता है, ठीक है। ईस्ट से सूरज निकलता है और वेस्ट की ओर दिखाई देता है, तो अरुणाचल प्रदेश में जो सूरज है वो हमें पहले ही दिखाई दे जाता है इन कंपैरिजन टू गुजरात। तो इस टाइम को एक करने के लिए एक टाइम लिया गया बीच का, जिसे बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, जो कि 82.30 डिग्री, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट से होते हुए गुजरता है। ये किस किस स्टेट्स को काटते हुए जाता है, तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। और उत्तर प्रदेश में एक जगह है मिर्ज़ापुर, जिसकी आपने वेब सीरीज़ देखी ही होगी, तो वहाँ से ये पॉइंट गुजरता है। कौन? Indian standard time. Okay, अगर आपको इस वीडियो देखने के बाद कोई भी डाउट रह जाता है तो आप लॉन्ग वीडियो को कंसिडर करिए, उसमें डिटेल में बात की है हमने कि क्या है, क्यों है, किस लिए है। Then size की बात करते हैं तो हमारा इंडिया बहुत ही डाइवर्स है। हम देखते हैं कि इंडिया की कोस्ट लाइन 6100 किलोमीटर और उसके अलावा अगर हम अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की भी बाउंड्री को मिला देते हैं तो इसकी कोस्ट लाइन 7517 किलोमीटर की हो जाती है। ओके, फिर हम देखते हैं कि बे ऑफ बंगाल में क्या है, तो बे ऑफ बंगाल में यहाँ पे है अंडमान निकोबार और यहीं पे है अरेबियन सी में आपको लक्षद्वीप दिखाई देता है। Then कुछ पासेस हैं हमारे, कुछ पासेस के नाम हैं खाइबर, बोलान, शिपकिला, नाथुला और बॉमडिला। ओके, ये पांच पासेस हैं। पासेस क्या होते हैं? दो पहाड़ों के बीच का जो एरिया होता है, दो पहाड़ों के बीच का जो पास होती है, जो जगह होती है, उसी को हम बोलते हैं। अब पहाड़ क्रॉस करके आना मुश्किल है, तो बीच इन पहाड़ों के बीच से जो है रास्ते बनाए गए हैं, इन्हीं को बोलते हैं पासेस। ओके, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर पांच कंट्रीज आती हैं, Pakistan, Nepal, Bhutan, Bangladesh and India itself. इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट।
हमारा जो इंडिया है वहाँ पे पूरी डाइवर्सिटी दिखाई देती है हमको। यहीं पे गुजरात में देखने को मिलती है मरुस्थली, यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं पहाड़, माउंटेन्स दिखते हैं हमको, इधर दिख जाती है हमको पूर्वांचल हिल्स। देन उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि प्लेट्यू रीजन है, प्लेन्स भी हमको इंडिया में मिलते हैं। एक राइटर है, उन्होंने कहा है कि अगर आपको वर्ल्ड देखने का टाइम और पैसा नहीं है तो आप इंडिया पहुँच जाइए। इतनी डाइवर्सिटी आपको इंडिया में अकेले मिलती है, हर धर्म के लोग, हर जाति के लोग आपको यहाँ मिल जाएंगे। इंडिया में हर तरीके की फ़िज़िकल डाइवर्सिटी दिख जाएगी, यानी आपको पहाड़ भी यहीं मिलेंगे, रेगिस्तान भी यहीं मिलेंगे। सबसे ज़्यादा बारिश भी यहाँ पे मौसिनराम में, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बारिश होती है मौसिनराम में, जो कि मध्य प्रदेश में है। तो आपको इतनी डाइवर्सिटी मिल जाएगी, प्लेन्स भी हैं, प्लेट्यू भी हैं, माउंटेन्स भी हैं, वो सारे इंडिया में देखने को मिल जाते हैं। देन इंडिया और उसके नेबर्स की बात करते हैं तो इंडिया के पास कौन-कौन से नेबर्स हैं, तो चलिए काउंट करते हैं। पहला पाकिस्तान, दूसरा नेपाल, फिर भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और हमारा चाइना। ओके, देन अगर हम वाटर बॉडी में बात करते हैं कि हमारे कौन-कौन से दो और दो और नेबर्स हैं, तो श्रीलंका और मालदीव्स। ओके, श्रीलंका इधर है और मालदीव्स यहाँ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो, ये हैं हमारे नेबर्स। दो और चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में क्या है, तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक पाल्क स्ट्रेट है। ये पाल्क स्ट्रेट वाटर बॉडी का नाम है, ठीक है। वाटर जो है इंडिया और पाकिस्तान को जोड़, इसको जोड़े हुए है, उस वाटर बॉडी का नाम है पाल्क स्ट्रेट। और गल्फ ऑफ मन्नार, ये जो गड्ढा आप देख रहे हैं यहाँ पे, इसको बोलते हैं गल्फ ऑफ मन्नार। तो ये गल्फ ऑफ मन्नार इंडिया और श्रीलंका को सेपरेट करता है, ओके। और इंडिया में जो हमारा साउदर्न मोस्ट पॉइंट है वो क्या है, तो साउदर्न मोस्ट पॉइंट हो जाएगा हमारा इंदिरा पॉइंट, जो कि निकोबार के एरिया में है। निकोबार के एरिया में पड़ता है हमारा इंदिरा पॉइंट, जो कि 2004 की सुनामी में डूब गया, डूब भी गया था। और अगर हम बात करते हैं मेन लैंड इंडिया की, तो मेन लैंड इंडिया में लक्षद्वीप, लक्षद्वीप इन्वॉल्व नहीं है। मेन लैंड इंडिया में अंडमान निकोबार इन्वॉल्व नहीं है। मेन लैंड इंडिया में ये, ये इंडिया ही इन्वॉल्व है, यानी इतना रीजन की ही बात करते हैं। तो मेन लैंड इंडिया में जो उसका साउदर्न मोस्ट पॉइंट है, तो साउदर्न मोस्ट पॉइंट है यहाँ पे हमारा कन्याकुमारी, ओके, जो कि तमिलनाडु का पार्ट है। तो इसी के साथ आपका चैप्टर ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, thank you very much.